आइए फोकस है GHCL पर। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुए जिसके बारे में सुबह भी हम बात कर रहे थे। थोड़ी डिटेल्स जानते हैं वरुण के साथ। वरुण बताइए क्या चल रहा है यहाँ पर?
तो हुआ ये है कि इसकी एजीएम थी सैटरडे जो गया उसमें, और वहाँ पे मिस्टर संजय दालमिया जो है उनको फिर से बोर्ड के डायरेक्टर नियुक्त करने पे यहाँ पे फैसला लिया जाना था। और ऐसा काफ़ी कम होता है, लेकिन इस बार ये हुआ है कि जो शेयरहोल्डर्स है उन्होंने दरअसल इनकी नियुक्ति को मंजूर नहीं किया है। और ये एक सबसे बड़ी बात है। अगर आप देखेंगे एजीएम में करीब 67.73 परसेंट के आसपास के वोट जो है वही केवल इनके नियुक्ति के पक्ष में पड़े हैं। बाकी अगर आप देखेंगे करीब 32.27 परसेंट जो शेयरहोल्डर्स है उन्होंने इसके पक्ष में वोट नहीं किया है। और कोई भी रेजोल्यूशन को पास होने के लिए करीब 75 परसेंट के आसपास के वोट जो है वो पक्ष में होना ज़रूरी है। अब किसने किसने वोट किया आप ये समझिए। इस कंपनी की शेयर होल्डिंग अगर आप देखेंगे तो प्रमोटर का हिस्सा करीब 19 परसेंट के आसपास है, इंस्टीट्यूशन का हिस्सा करीब करीब 35.88 परसेंट है और जो पब्लिक है उनका करीब 45 परसेंट के आसपास का हिस्सा है। तो जो प्रमोटर्स थे उन्होंने तो सबके सबने इनके नियुक्ति के पक्ष में वोट किया है, लेकिन जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स थे उसमें करीब केवल 75 परसेंट ने ही इसके पक्ष में वोट किया। 25 परसेंट जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स है उन्होंने इसके पक्ष में वोट नहीं किया है। और साथ ही साथ जो non institutional public share holding है उसमें अगर आप देखेंगे तो 90 परसेंट के आसपास जो वहाँ शेयरहोल्डर्स है उन्होंने इसके पक्ष में वोट नहीं किया है और इसके लिए इनकी नियुक्ति जो है वो फिर से नहीं होने वाली है। दरअसल अप्रैल में इन्होंने कहा था कि मैं फिलैंथ्रोपी करना चाहता हूँ, इसके लिए कहीं ना कहीं छोड़ना चाहता हूँ, लेकिन फिर इनसे कहा गया था कि आप फिर से बने चेयरमैन, और इसी के लिए एजीएम में यहाँ पे वोट डाले गए थे। लेकिन अगर आप देखेंगे जो तो जो प्रॉक्सी एडवाइजर फर्म है आईआईएएस, इन्होंने भी कहीं ना कहीं इनकी नियुक्ति के ऊपर उंगली उठाई थी। इन्होंने कहा था कि ये गोल्डन टबैको के भी प्रमोटर हैं, ये कंपनी के पास अगर आप देखेंगे 1.55 परसेंट के आसपास का हिस्सा है, और इनकी यहाँ पे नियुक्ति के ऊपर इन्होंने सवाल उठाए थे। और इनका ये भी कहना था कि इनके काफ़ी सारे मैटर्स जो है वो गुजरात हाई कोर्ट और एनसीएलटी में अभी भी चल रहे हैं, तो इसके लिए वोट नहीं भी करना चाहिए और शायद इसके लिए पब्लिक शेयरहोल्डर्स ने वोट नहीं किया। लेकिन इंटरेस्टिंग ये है कि 25 परसेंट जो इंस्टीट्यूशनल होल्डर्स है उन्होंने भी इसके पक्ष में वोट नहीं किया है। 1983 से ये बोर्ड के डायरेक्टर थे और 2005 से चेयरमैन रह चुके थे, जो अब ये नहीं रहेंगे।
उसकी वजह से इम्पैक्ट आ रहा है इस पर।
हम्म अब इसमें अच्छा भी है ख़राब भी है। अच्छा ये है कि आई मीन हाँ
पूरा चेंज ऑफ मैनेजमेंट हो
पूरा चेंज ही मैनेज
पूरा चेंज ऑफ
गया ना, पुराने प्रमोटर निकल गए और अब पूरा इंस्टीट्यूशनल
हाँ।
प्रोफेशनल मैनेजमेंट, हाँ
प्रोफेशनल मैनेजमेंट आया जाएगा और इंस्टीट्यूशनल शेयर होल्डर हो गए, राइट?
यस,
और इंस्टीट्यूशनल शेयर होल्डर्स में से 90 परसेंट ने संजय डालमिया के अपॉइंटमेंट के खिलाफ।
नहीं, इंस्टीट्यूशन में से 75 परसेंट ने हाँ कहा, 25 परसेंट ने खिलाफ में वोट किया, पब्लिक में 90 परसेंट ने हाँ
अच्छा। अच्छा।
पब्लिक में भी <laughs> ज़्यादा हुआ है।
पब्लिक में 90 परसेंट है उनके खिलाफ।
हम्म।
अच्छा अच्छा, मुझे लगा कि अच्छा इंस्टीट्यूशन ओके, मतलब काफ़ी लोगों ने प्रमोटर का, और शायद यही एकमात्र शायद मेरे ख्याल से ऐसा प्रपोजल था जो पास नहीं हुआ
खिलाफ में किया। हाँ
हम्म।
हाँ,
एजीएम में, बाकी शायद, शायद बाकी सारे प्रपोजल पास हो गए।
और ऐसे दो मेन प्रपोजल थे जिनको शायद इन्होंने आगे बढ़ाया था, उसमें से एक ये था जो पास नहीं हुआ है।
हम्म, इंटरेस्टिंग। तो ये है GHCL में इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट।
आ, कोशिश करेंगे हम आगे चलते हैं मैनेजमेंट से भी मुलाकात करने की बात करेंगे, पता चलेगा कि एग्जैक्टली कंपनी में चल क्या रहा है, क्या कुछ बदलने जा रहा है, ये भी जानने देखने की कोशिश हम ज़रूर करेंगे। तो इंटरेस्टिंग डिटेल लेकर आए हैं आपके सामने वरुण इस वक्त GHCL को लेकर।
बिल्कुल, एक बार चार्ट चेक भी ले लेते हैं कुणाल जी से। कुणाल जी एक बार चार्ट्स भी देख लें। GHCL आज की तेजी वाले बाजार में ऑफकोर्स थोड़े दबाव के साथ ट्रेड कर रहा है।
देखिए, जिस तरह का चार्ट स्ट्रक्चर है दीपांशु, एक रेजिस्टेंस है यहाँ पर और एक बहुत समय से हम देख रहे हैं कि एक सीमित दायरे का कारोबार यहाँ पर इस स्टॉक में देखने को मिल रहा है। रेजिस्टेंस कुछ पाँच सौ पच्चीस रुपए के आसपास है और हम देखते हैं कि कई बार अटेम्प्ट हुआ 525 को पार होने का, लेकिन वो लेवल पार नहीं होता है। तो 525 के ऊपर एक डिसाइसिव ब्रेकआउट होगा तब स्टॉक में कोई मोमेंटम बनेगा। स्ट्रक्चर ओवरऑल स्ट्रांग है और मुझे लगता है ब्रेकआउट आने के बाद खरीदारी की राय होगी।
ओके, ब्रेकआउट आने के बाद खरीदारी की राय है, ये है आपके लिए GHCL। थोड़ा इस समय वेट एंड वॉच कर लेते हैं, डेवलपमेंट के बाद स्टॉक कैसा बिहेव करता है, बट एसेंशियली यहाँ पर आपको मूव आती हुई दिख सकती है।